Class seventh subject science chapter number four आज हम पढ़ेंगे change in matter. Changes in matter का मतलब क्या होता है? सबसे पहले मैटर क्या होता है? मैटर हम कहते हैं, अगर हम इसकी डेफिनेशन लिखेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं anything that occupy space and has a weight is called matter. वो चीज़ें जिनका कोई वज़न होता है और जो अपनी स्पेस, अपनी जगह घेर लेते हैं, उनको हम मैटर कहते हैं। जैसे हमारे पास बुक होती है, पेंसिल होता है, पेन होता है, कॉपी होती है, उन सारी चीज़ों को हम मैटर कहते हैं। क्यों? उनमें तो वज़न भी होता है और जहाँ पर हम उन्हें रखें वो वहाँ पर अपनी जगह घेर लेते हैं, अपनी जगह पकड़ते हैं, उसको हम मैटर कहते हैं। उन सारी चीज़ों को हम मैटर कहते हैं जिनमें <clears throat> ऐसा होता है, या उनके पास वेट भी होना चाहिए और वो अपनी जगह भी घेर लेने चाहिए, तो उनको हम मैटर कहते हैं। लेकिन मैटर की स्टेट्स, मैटर कुछ फार्म्स में होता है, तीन फार्म्स में मैटर होता है। मैटर सॉलिड में भी होता है, मैटर लिक्विड में भी होता है और मैटर गैसेस फॉर्म में भी होता है। स्टेट्स ऑफ मैटर अगर हम देखेंगे, सबसे पहले मैटर, मैटर तो हमने पढ़ा क्या होता है। मैटर हम उन चीज़ों को कहते हैं जिनका कोई वज़न होता है और उसके साथ साथ जो अपनी जगह घेर लेते हैं। लेकिन स्टेट्स ऑफ मैटर अगर हम पढ़ेंगे, मैटर तीन फार्म्स में आता है। सबसे पहली फॉर्म होती है सॉलिड्स। मैटर सॉलिड फॉर्म में भी होता है, मैटर लिक्विड फॉर्म में भी होता है और मैटर गैसियस फॉर्म में भी होता है। स्टेट्स ऑफ मैटर जिनको हम कहते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इन तीन को क्या होता है, फिर उसके बाद चेंजेस ऑफ मैटर क्या होते हैं। सबसे पहले सॉलिड फॉर्म जो मैटर की होती है उसको क्या हम, वो कौन सी चीज़ें होती है, जैसे हमारे पास स्टोन होती है, हमारे पास बुक है, हमारे पास चेयर है, उनको हम सॉलिड फॉर्म कहते हैं। लेकिन अब वो तो मैटर भी है। क्यों मैटर है? क्योंकि अगर हम एक पत्थर को किसी जगह रखेंगे वहाँ पर वो अपनी जगह घेर लेगी और उसके साथ साथ उसको वज़न भी होता है, तो उसको हम मैटर कह सकते हैं। तो लेकिन वो सॉलिड फॉर्म है। सॉलिड फॉर्म उसको हम इसलिए कहते हैं क्योंकि उसकी फिक्स शेप होती है और उसके साथ साथ उसकी फिक्स वॉल्यूम भी होती है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि उस स्टोन में, उन सॉलिड्स में क्या होता है, उनमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्लोजली पैक्ड होते हैं। अगर मैं कहूँगा, अगर कहीं जगह पर ये फ़र्ज़ करो ये स्टोन है, ये मैंने यहाँ पर बनाई स्टोन है, इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स बने होते हैं वो बहुत नज़दीक नज़दीक क्लोजली पैक्ड होते हैं, एक दूसरे के साथ साथ होते हैं। इसका जो अट्रैक्टिव फोर्स होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बिल्कुल नज़दीक होते हैं। अगर हम लिक्विड्स की बात करेंगे तो लिक्विड्स में क्या होता है, लिक्विड्स में आप देख कह सकते हो, लिक्विड्स पानी को हम कह सकते हैं, हम डीजल वगैरह, पेट्रोल, शरबत, जूस, ये सारे लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तेल, तो ये सारे लिक्विड फॉर्म में होते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें फिक्स वॉल्यूम होती है, लेकिन शेप इनकी फिक्स नहीं होती है। लेकिन इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्लोजली पैकेड नहीं होते हैं as compare to the solids, वो बहुत लो होते हैं, बहुत उस जैसे सॉलिड्स में क्लोजली पैकेड मॉलिक्यूल्स होते हैं वैसे इसमें नहीं होते हैं। इसमें मॉलिक्यूल्स तो होते हैं लेकिन थोड़ा दूर दूर होते हैं, इस तरह से वो लिक्विड्स होते हैं, ठीक है। और इसकी क्या होती है, इसकी फिक्स वॉल्यूम होती है लेकिन फिक्स शेप नहीं होती है। गैसेस फॉर्म में क्या होते हैं, उसमें क्या होता है गैसेस फॉर्म में, गैसेस जैसे हम ऑक्सीजन लें और बहुत सारे हीलियम है और नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को हम लेते हैं जैसे, तो उसमें क्या होता है, उसमें भी अट्रैक्टिव फोर्स बहुत कम होती है और उसमें मॉलिक्यूल्स उससे भी ज़्यादा लो होते हैं। जैसे लिक्विड्स में लो मॉलिक्यूल्स होते हैं तो गैसेस फॉर्म में उससे कम लो, उससे बहुत कम लो होते हैं मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो ये तीन फॉर्म्स होती है मैटर की। सबसे पहले मैटर क्या होता है, मैटर हम उन चीज़ों को कहते हैं जिनका कोई वज़न होता है। They anything that occupy space and has a weight और mass is called as matter. चाहे उनके पास उनको वज़न हो या उनको वो अपनी जगह घेर लेते हैं तो उनको हम मैटर कह सकते हैं। लेकिन स्टेट्स ऑफ मैटर जो होते हैं वो तीन किस्म की होती है। सबसे पहली उसमें टाइप होती है सॉलिड्स, दूसरी होती है लिक्विड्स, तीसरी होती है गैसेस फॉर्म। सिंपल मैं एग्जांपल देता हूँ। मैंने क्या किया, मैंने एक आइस क्यूब लिया, <clears throat> आइस क्यूब सॉलिड फॉर्म में है, स्टेट ऑफ मैटर है, उसको मैंने कन्व उसको मैंने हीट अप किया। जब मैंने उसको हीट अप किया तो वो कि सबसे पहले उसको क्या होगा, वो लिक्विड में आइस क्यूब लिक्विड में कन्वर्ट होगा होगा। पहली फॉर्म थी सॉलिड, आइस क्यूब था, उसी आइस क्यूब मैंने हीट अप किया, लिक्विड फॉर्म में आया। उसी आइस क्यूब को फिर से मैंने हीट अप किया, जब वो लिक्विड फॉर्म में तो वो गैसियस फॉर्म में इवापोरेट होना स्टार्ट हो गया। That is called as the matter, states of matter. ये तीन फॉर्म्स की होती है। लेकिन चैप्टर का नाम है चेंज इन मैटर। अब मैटर में जो चेंज होगी उनको मैटर कह सकते हैं, ठीक है। फ़र्ज़ करो मेरे पास दूध का ही गिलास है, दूध के गिलास में वो लिक्विड फॉर्म है, उस लिक्विड मैटर में मैंने क्या किया, उस दूध के गिलास में मैंने कोई चीज़ ऐड की। फ़र्ज़ करो आपकी बुक में यहाँ पर दिया है, उसमें मैंने बॉर्नवीटा वगैरह ऐड किया, सॉलिड फॉर्म में होता है, या उसमें मैंने शुगर ऐड किया, तो वो क्या बनेगा, जब शुगर और उसके साथ मैंने दूध ऐड किया, सोल्यूशन बना, तो उसको हम चेंज ऑफ मैटर कह सकते हैं। या ऐसे कह सकते हैं, मैंने क्या किया, मैंने एक दूध लिया, मैंने उस दूध को कर्ड में तब्दील किया, मैंने उस दूध को कर्ड बना लिया। एक बैक्टीरिया होता है जिसको हम कहते हैं लैक्टोबैसिलस, उसकी वजह से दूध कन्वर्ट होता है कर्ड में। तो क्या होता है कि तो उसको भी हम कहेंगे चेंज ऑफ मैटर। क्यों चेंज हुआ, मैटर पहले लिक्विड फॉर्म में था, मैटर पहले दूध था, अब उसकी चेंज आई, ठीक है, चाहे वो परमानेंट चेंज हो या टेम्परेरी चेंज हो, ठीक है। या उसके साथ साथ मेरे पास कोई मेरे पास एक रबर बैंड था, एक एग्जांपल है आपके बुक में, मेरे पास एक रबर बैंड था, मैंने उसको क्या किया, मैंने उसको स्ट्रेच किया। पहले उसकी डायामीटर, पहला उस, पहले उसकी लेंथ जो थी वो दस सेंटी, फॉर एग्जांपल दस सेंटीमीटर थी। अब मैंने क्या किया, अब मैंने उसको खींचा, जब मैंने उसको खींचा तो वो ट्वेंटी सेंटीमीटर पे आ गया। चेंज सा मैटर तो हुई, उस रबर बैंड की पोजीशन, उसका साइज़ चेंज हुआ, इसको भी हम कह सकते हैं चेंज ऑफ मैटर हो गई। लेकिन अब कुछ चेंजेस क्या होती है उनको परमानेंट कहते हैं, लेकिन कुछ चेंजेस टेम्प्रेरी होती है, ठीक है। तो अब परमानेंट चेंजेस कौन सी होती है, टेम्प्रेरी चेंजेस कौन सी है। पर सबसे पहले परमानेंट चेंज, परमानेंट चेंज हम उन चेंजेस को कहते हैं जो एक बार हो जाती है फिर उसके बाद वो वैसी रहती है, वो फिर दोबारा उस अपनी पोजीशन में नहीं आ सकती। जैसे मैंने क्या किया, मैंने दूध को कन्वर्ट किया मिल्क में, मैंने दूध को, सॉरी, मैंने दूध को कन्वर्ट किया कर्ड में, तो उसको क्या हुआ, अब मैं अगर कुछ भी करूँ वो कर्ड दूध नहीं बन सकता है। तो वो चेंज जो उसकी हुई वो परमानेंट चेंज हुई, क्योंकि अगर मैं उस दूध को चाहूँ भी तो वह मिल्क, उस कर्ड को चाहूँ भी वो अब दूध में कन्वर्ट नहीं होगा। That's called as permanent change. एक बार मैंने मिल्क को, दूध को कर्ड में तब्दील किया, फिर वापस वो फिर से दूध में नहीं आ जाएगा। दैट्स, या मैंने किया, मैंने क्या किया, मैंने एक पीस ऑफ पेपर को जला दिया, उस पीस ऑफ पेपर को जब मैंने जला दिया वो ऐश में कन्वर्ट हुआ। फिर मैं अगर कुछ भी करूँ वो ऐश कभी पेपर बनेगा, पेज नहीं बन सकता, तो उसको भी मैं कह सकता हूँ ये परमानेंट चेंज है। लेकिन कुछ टेम्प्रेरी चेंज होती है। टेम्प्रेरी चेंज में मैं कह सकता हूँ ये स्ट्रक्चरिंग ऑफ रबर बैंड, जब मैंने एक रबर बैंड को खींचा, उसका उसकी लेंथ थी टेन सेंटीमीटर, उसको खींचने के बाद उसकी लेंथ फिफ्टीन सेंटीमीटर हुई, जो ही मैंने उसको छोड़ा तो अपनी पोजीशन में आया। That is called as temporary change. Change तो उसमें हुआ लेकिन फिर से वापस आ गया। या मेरे पास एक पेपर था, पेज एक था, वो उसका, उसकी लेंथ थी ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो मैंने उसको फोल्ड करना स्टार्ट किया, मैंने उसको एक फोल्ड किया, उसकी लेंथ कम हुई, फिर मैंने उसको दूसरी बार फोल्ड किया, उसकी लेंथ फिर से कम हुई, फिर मैंने उसको और फोल्ड किया, तो वो एक टाइम पे क्या हुआ, उसकी लेंथ ट्वेंटी से फाइव सेंटीमीटर पे आ गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर से वो फाइव सेंटीमीटर पे आ गया। चेंज हुई लेकिन टेम्प्रेरी चेंज, क्यों, फिर से मैं उसको खोलूँगा तो वो फिर से ट्वेंटी सेंटीमीटर में पहुँच जाएगा। That's called as temporary change. अब यही होती है, फिर से मैं एक बार बोलता हूँ आपको, चेंज इन मैटर क्या होता है। चेंज मैटर, मैटर सबसे पहले हम उन चीज़ों को कहते हैं जिनका कोई वज़न होता है और उसके साथ साथ जो अपनी जगह, जो अपनी स्पेस पकड़ लेते हैं, उनको हम मैटर कहते हैं। मैटर की तीन फॉर्म्स होती है, मैटर सॉलिड फॉर्म में भी होता है, लिक्विड फॉर्म में भी होता है और गैशियस फॉर्म में भी होता है। स्टेट्स ऑफ मैटर जिनको हम कहते हैं। फिर उसके साथ साथ मैटर में कुछ परमानेंट चेंजेस होती है, कुछ टेम्प्रेरी चेंजेस होती है, ठीक है। परमानेंट चेंजेस वो चेंजेस जो एक बार हुई फिर से ठीक नहीं हो सकती है, वो एक बार हुई तो हो गई। टेम्प्रेरी चेंजेस वो चेंजेस जो हो गई लेकिन फिर से हम उनको अपनी पोजीशन, ओरिजिनल पोजीशन में ला सकते हैं। चेंज इन मैटर क्या होता है, जब किसी भी मैटर की हम चेंज करेंगे तो उसको हम चेंज ऑफ मैटर कहेंगे। जैसे मैंने कहा, मैंने एक पानी के गिलास में एक साल्ट का एक स्पून ऐड किया तो वो सोल्यूशन बन गया जिसको हम कह सकते हैं मैटर में चेंज हो गई। या मैंने मिल्क को कर्ड में तब्दील किया that is called as change. या मैंने रबर बैंड को स्ट्रेच करके उसको बड़ा बना लिया, उसको मैंने खींच के फाइव सेंटीमीटर से टेन सेंटीमीटर बना लिया, that is called as change. Matter की चेंज हो गई, उसी को हम कहते हैं चेंज ऑफ मैटर। ठीक है, ये इस चैप्टर की हेडिंग थी। अब उसमें पहले फिजिकल चेंज। अब फिजिकल चेंज होता क्या है? सबसे पहले फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज हम किसको कहते हैं? फिजिकल चेंज की डेफिनेशन अगर हम लिखेंगे, हम ऐसे लिख सकते हैं, आपकी बुक पे भी है, a change in which a substance undergo change into physical properties is called a physical change. उस चेंज को, किसी भी चीज़ की चेंज की जब फिजिकल प्रॉपर्टी को हम चेंज करते हैं, जैसे उसकी शेप, उसका कलर, उसकी स्टेट को हम चेंज करते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी। फ़र्ज़ करो कि कोई भी चीज़ मैंने लिया, मैंने उसकी शेप को चेंज किया, उसकी शेप ट्रायंगल थी, मैंने उसको रेक्टेंगल बना लिया, ठीक है, that is called as physical change. उसकी शेप चेंज हो गई। कलर, मैंने एक पानी का गिलास लिया था, उसमें मैंने ग्लूकोज ऐड किया, उसका कलर अलग हो गया, that is called as change, that is called as physical change. And state, मैंने वो किस फॉर्म में, किस स्टेट में देखा, मैंने उसको सॉलिड से लिक्विड बना लिया या लिक्विड से गैसेस फॉर्म में बना लिया, that is called as physical change. क्योंकि मैं मैं कहता हूँ मेरे पास मैटर जो था वो आइस क्यूब था, सॉलिड फॉर्म में था, that is called as state. अगर मैंने उसकी स्टेट को चेंज किया, मैंने उस आइस क्यूब को हीट अप करके लिक्विड फॉर्म में लिया, that is called उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हो गई, क्योंकि वो आइस क्यूब सॉलिड था, मैंने उसको लिक्विड फॉर्म में लाया या गैशियस फॉर्म में किया, that is called as change. उन्हीं चेंज को हम फिजिकल चेंज कहते हैं जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को हम चेंज कर सकेंगे। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम ऐसे कह सकते हैं dissolving of sugar in water. मैंने एक पानी का गिलास में कुछ स्पून शुगर के ऐड किए थे, फिर उसके बाद डिज़ोल्व करना स्टार्ट किया तो उसकी फिज़िकल प्रॉपर्टी चेंज हो गई। या मैंने क्या किया, मैंने एक कागज़ लिया, कागज़ पेज एक लिया, मैंने उसको काटना स्टार्ट किया, टीयर करना स्टार्ट किया। जब मैंने उसको काटना स्टार्ट किया उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हो गई। पहले उसका साइज़ अलग था, अब मैंने उसको क्या किया, अब मैंने उसको काटा, बीच में काटा, उसका साइज़ अलग हुआ, इसका मतलब अब उसकी चेंज तो हो गई। ठीक है, उसके बाद में उसके साथ साथ और बहुत सारी चेंज इसकी हो सकती है। ठीक है, उन्हीं को हम फिजिकल चेंज कहते हैं। फिजिकल चेंज में क्या होता है, उनमें कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। यहाँ पर लिखा है no new substance is form during a physical change. Physical change में नया सब्सटेंस नहीं बनता है। क्यों ये हम ये पॉइंट मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि केमिकल चेंज में नए सब्सटेंस फॉर्म होते हैं, लेकिन फिजिकल चेंज में कभी भी नया सब्सटेंस कोई नहीं बनता है। क्यों, मैं इसकी एग्जांपल आपको बता दूँ। मैंने कहा फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में किसी भी चीज़ की मैंने फिजिकल प्रॉपर्टी उसकी चेंज की। मैंने एक पेज लिया था, उसका डायमीटर, उसकी लेंथ टेन सेंटीमीटर थी, उसकी ब्रेडथ फाइव सेंटीमीटर थी तो मैंने उसको ऊपर से काटा, साइडों से भी काटा, तो उसकी उसकी लेंथ भी चेंज हो गई, उसका डायमीटर, उसकी ब्रेडथ भी चेंज हो गई। इस तरह से मैं कह सकता हूँ कि उसकी चेंज हो गई, लेकिन कौन सी चेंज हुई? फिज़िकल चेंज, ठीक है। या मैंने क्या किया, मैंने एक गिलास पानी का लिया, उसमें मैंने सा कोई ग्लूकोज वगैरह ऐड किया, मैं कह सकता हूँ ये उसकी फ़िज़िकल चेंज हुई। क्यों? उसकी मैंने उसके कलर को मैंने चेंज किया। या मैंने उस किसी चीज़ की किसी मैटर की स्टेट को चेंज किया। मैंने एक मैटर लिया था, वो मैंने लिया था लिक्विड फॉर्म में, फ़र्ज़ करो मैंने मैटर लिया पानी का गिलास, वो लिक्विड फॉर्म में था, मैंने उसके लिक्विड फॉर्म को सॉलिड फॉर्म में चेंज किया। कैसे? मैं उस पानी के गिलास को फ्रीज़र वगैरह में रखता हूँ, आफ्टर सम आवर कुछ घंटों के बाद जब मैं देखूँगा वो आइस बनेगा। इसका मतलब मैंने मैटर को चेंज किया। कैसे? लिक्विड फॉर्म में था, अब वो सॉलिड फॉर्म में, वो आइस क्यूब जैसा बन रहा है, तो उसका मतलब वो चेंज हुआ। फिजिकल चेंज आपको समझ आया होगा। फिजिकल चेंज हम कहते हैं a change in which a substance undergo change into a physical properties. किसी भी चीज़ की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने को हम कहते हैं फिजिकल चेंज, ठीक है। तो इसको हम फिजिकल चेंज कहते हैं। तो उसके बाद अगर हम इसकी एग्जांपल, जैसे मैंने इसकी एग्जांपल आपको बता दी, इसकी एग्जांपल है dissolving of sugar into water, और और बहुत सारी इसकी चेंज होती है, टेयरिंग ऑफ पेपर, या उसके साथ साथ glowing of an electrical bulb. क्यों इलेक्ट्रिकल बल्ब अगर एक अलग पोजीशन में था, जो ही हमने उसका स्विच ऑन किया उसका कलर चेंज हो गया, तो हम कह सकते हैं ये इसकी फिज़िकल, ये इसका फिज़िकल प्रॉपर्टी चेंज हो गई, तो हम इसके, हम कह सकते हैं ये फिज़िकल चेंज हुई किसी भी चीज़ की, किसी भी मैटर की, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारा दूसरा, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? तो physical characteristics, physical sorry characteristics of physical change. अब फिजिकल चेंज के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स इसमें, a physical change alternates only the physical properties of substance like shape, size and state. किसी भी चीज़ की जब उसकी फिज़िकल चेंज को हम चेंज करते हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसकी साइज़, उसका शेप या उसकी स्टेट को हम चेंज करते हैं, उसी को हम फिज़िकल। सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक खासियत इसकी ये है कि हम उस चीज़ की क्या चेंज कर लेते हैं, या उसकी शेप को हम चेंज करते हैं, या उसके साइज़ को हम चेंज करते हैं, या उसके स्टेट को। ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया है शेप हम कहते हैं वो किस शेप का था, उसकी शेप को हमने थोड़ा सा चेंज किया, हम कह सकते हैं ये फिज़िकल चेंज इसकी हो गई। या उसकी साइज़, उसका साइज़ वो इतना लंबा था, इतना चौड़ा था, हमने उसको थोड़ा सा कम या फोल्ड किया या काटा, तो ये। या स्टेट, वो किस फॉर्म ऑफ, वो किस स्टेट ऑफ मैटर में था, वो सॉलिड फॉर्म में था, वो लिक्विड फॉर्म में था, वो गैशियस फॉर्म में था। अगर उसकी स्टेट को हमने चेंज किया, ये भी हम कहेंगे उसकी फिज़िकल चेंज हो गई, ठीक है। दूसरा इसमें है no new substances form during a physical change. Physical change में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, जैसे केमिकल चेंज में अक्सर नया सब्सटेंस बनता है, अक्सर नया सब्सटेंस, लेकिन फिजिकल चेंज में कभी दूसरा सब्सटेंस नहीं बनता। अगर हमारे पास पेपर है वो पेपर ही रहेगा, अगर उस पेपर को दूसरा सब्सटेंस हमने कोई बना लिया तो उसको हम केमिकल चेंज कहेंगे। फ़र्ज़ करो मैंने एक पेज लिया था, उसको मैंने फोल्ड किया तो वो पहले बड़ा था छोटा हो गया, फिजिकल चेंज। लेकिन अगर मैंने उस पेपर को जलाया, जलाने के बाद उसको ऐश वो कन्वर्ट होगा तो नया सब्सटेंस आएगा, that is called as chemical change. वो फिजिकल चेंज नहीं होता है, उसको हम केमिकल चेंज होता है। और तीसरा पॉइंट इसमें यह है कि फिजिकल चेंज में अक्सर कम एनर्जी यूज़ होती है, या कुछ भी नहीं या कम, जब भी फिजिकल चेंज होता है, ठीक है। लेकिन केमिकल चेंज में अक्सर हीट अप, अक्सर एनर्जी यूज़ होती है, ठीक, एनर्जी यूज़ होती है, ठीक है। अब है उसके बाद केमिकल चेंज, क्या होता है केमिकल चेंज? ये था फिजिकल चेंज। केमिकल चेंज अब क्या होता है? केमिकल चेंज हम कहते हैं the change which involves the formation of new substance called chemical change. जो आपकी बुक पे लिखा है the change which involves the formation of new substance. Chemical change में अक्सर नया सब्सटेंस हमारे पास आ जाता है, उसी को हम केमिकल चेंज कहते हैं। फ़र्ज़ करो केमिकल चेंज जब होती है, हमारे पास क्या था, मेरे पास था लकड़ी, लकड़ी को मैंने क्या किया, उसको मैंने जलाया, जलाने के बाद या उसको कोयला बनेगा या ऐश बनेगा, तो नया सब्सटेंस आएगा। और ये रिवर्सेबल नहीं, जो फिजिकल चेंज होती है वो रिवर्सेबल भी होती है, लेकिन जो केमिकल चेंज होती है ये परमानेंट होती है, ये रिवर्सेबल नहीं होती है। ये एक बार हो जाती है फिर उसके बाद ये दोबारा से वो अपनी पोजीशन में नहीं आता। जैसे मैंने एग्जांपल में फिर से देता हूँ, फिजिकल चेंज में अगर मेरे पास कोई पेज था, मैंने उसको फोल्ड किया, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हुई, फिजिकल चेंज हुई, लेकिन फिर से मैं उसको अपनी पोजीशन में ला सकता हूँ। लेकिन केमिकल चेंज में बिल्कुल भी नहीं होता है। केमिकल चेंज में नया सब्सटेंस बनता है, वो फिर पहली वाली ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आता है। जैसे एक लकड़ी थी, मैंने उसको जलाया, उसको कोयला बना, उस कोयले को मैं फिर से लकड़ी नहीं बना सकूँगा, तो इसको हम केमिकल चेंज कहते हैं। और उसमें नया सब्सटेंस हमारे पास आया, या कोयला आएगा या ऐश आएगा, तो हम कह सकते हैं ये केमिकल चेंज हो गई, ठीक है। और केमिकल चेंज अक्सर परमानेंट चेंज होती है, ये एक बार हो जाती है फिर उसके बाद ये अपनी पोजीशन में कभी नहीं आता है, ठीक है। तो।
Characteristics of a chemical change. Chemical change के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इसमें क्या होता है कि new substance having different properties are produced. इसमें अक्सर नया सब्सटेंस बनता है, वही अलग प्रॉपर्टीज़ उस सब्सटेंस की होती है जब भी केमिकल चेंज होती है। दूसरा पॉइंट इसमें है chemical change are usually irreversible and permanent. Chemical change में जो चेंज होती है वो इरिवर्सिबल होती है, वो कभी वापस अपनी पोजीशन में नहीं आती है। वो जब चेंज होगी तो हो गई, वो परमानेंट होती है, एक बार हुई फिर वो अपनी पोजीशन में नहीं आती है। उसके बाद है तीसरा वाला पॉइंट इसका, a large amount of heat is involved और observe during chemical change. Chemical change करने वक्त, जैसे मैंने फिजिकल चेंज में कहा उसमें वेरी लिटिल एनर्जी या कुछ भी एनर्जी यूज़ नहीं होती, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी हीट यूज़ होती है जब भी केमिकल चेंज होती जाती है। ठीक है, और अगले चैप्टर में हम इसका रस्टिंग वगैरह पढ़ेंगे अगले चैप्टर में।